C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का पांचवा अध्याय, पेज नंबर इकहत्तर। क्या यह एक जैसा दिखता है? चलो रंग की एक बूंद से Pattern बनाएँ। मैंने ये Pattern रंग की एक बूंद से बनाए हैं, तुम भी इन्हें बना सकते हो। Pattern अ, Pattern ब। अपने Pattern बनाओ। Kaagaz का एक Tukda लो, उसे Aadha मोड़ लो। मोड़ को खोलो और बीच की रेखा पर रंग की एक बूंद डालो। इसे दो बार मोड़ो और Kaagaz को दबाओ ताकि रंग फैल जाए। इसे खोलो और देखो, एक सुंदर सा Pattern तैयार है। क्या तुम इस Pattern को कुछ इस तरह काट सकते हो कि ये आईने में पूरा चित्र बनाने वाले दो बराबर टुकड़े हो जाएँ? तुम यह कितनी तरह से कर सकते हो? पेज नंबर बहत्तर। Pattern पर ध्यान दो। यहाँ दो बच्चे हैं जो कुछ पैटर्न्स दिखा रहे हैं।
यहाँ दिए गए चित्र में एक जिगसॉ पहेली दी गई है।
Bindu रेखा इस आकृति को दो आधे आधे भागों में बांट रही है, लेकिन जब इसे उस रेखा के साथ साथ मोड़ा जाएगा तो बायां आधा भाग दाएँ आधे भाग को पूरी तरह नहीं ढक पाएगा। इसलिए ये दोनों आधे भाग ऐसे नहीं हैं कि वे आईने के आगे रखने पर पूरा चित्र बना सकें। अब दूसरी आकृति पर ध्यान दो। अगर तुम इसे बिंदु रेखा पर से मोड़ो तो दायां आधा भाग बाएँ आधे भाग को पूरी तरह ढक लेगा। इसलिए ये दोनों आधे भाग आईने के आगे रखने पर पूरा चित्र बनाएँगे। अब इन चित्रों के लिए भी इसी तरह से सोचो।
यहाँ एक त्रिभुज दिया गया है, इसके हर कोने पर एक एक वृत्त है। इस त्रिभुज को दो बराबर भागों में बांटा गया है। त्रिभुज नीले रंग का है और त्रिभुज के कोनों में दिए गए वृत्त पीले और गुलाबी रंग के हैं।
यहाँ दो चित्र दिखाए गए हैं।
एक चित्र में पानी में एक बच्चा तैर रहा है, उसके पास एक स्टारफिश है, इसको दो भागों में बांटा गया है। एक बच्ची है, इसके पास एक बैग है, बैग पर एक रिबन है, इसको दो बराबर भागों में बांटा गया है।
अगले पृष्ठ पर बच्चों को यह समझने की आवश्यकता है कि चाहे आकृति सममित क्यों न हो, लेकिन रंगों का संयोजन चित्र को असममित बना देता है। आकृति 10 और 12। बच्चों को आकृति और रंग दोनों पर आधारित असममिति ढूँढने के लिए प्रेरित करें। पेज तिहत्तर। यहाँ एक चित्र है जिसमें तरह-तरह की आकृतियाँ हैं।
यहाँ पंद्रह विभिन्न आकृतियाँ दी गई हैं। इन सभी आकृतियों को आधा आधा बांटा गया है। एक Varg है जिसको दो भागों में बांटा गया है। सड़क चिन्ह है जिसको दो भागों में बांटा गया है। एक तितली है, इसको भी दो भागों में बांटा गया है। मछलियाँ हैं, इनमें से एक मछली को बराबर भागों में बांटा गया है जबकि दूसरी मछली को असमान भागों में बांटा गया है। इसके अलावा कुछ अन्य चित्र भी हैं। इन चित्रों को भी आधा आधा बांटा गया है।
बिंदु रेखा से दो भागों में बांटी गई आकृतियों में से कौन सी आकृतियाँ आईने के आगे रखने पर पूरा चित्र बनाएँगी? पेज चौहत्तर। आईने के खेल। एक, यहाँ एक कुत्ते का चित्र है। तुम यदि एक आईने को बिंदु वाली रेखा पर रखो तो एक चित्र का कुछ हिस्सा तो आईने के नीचे छिप जाएगा और बचा हुआ चित्र आईने में क जैसा दिखेगा। क, आईना। सफ़ेद बक्से में बने चित्र पर ध्यान दो। तुम किस बिंदु वाली रेखा पर आईना रखोगे ताकि ख आकृति दिखाई दे? यह भी बताओ कि चित्र का कौन सा हिस्सा आईने के नीचे छिप जाएगा जब हम आईने को बिंदु वाली रेखा पर रखेंगे। पेज पिछहत्तर। अब सफ़ेद बक्से में बने चित्र पर एक ऐसी रेखा खींचो जिस पर आईना रखने से साथ वाला चित्र आईने में दिखाई दे। यहाँ कुछ आकृतियाँ ग, घ, अंग, च दी गई हैं। पेज छिहत्तर। दो। वेंकी ने लाल और सफ़ेद आकृति बनाई है। सफ़ेद बक्से पर ऐसी रेखा खींचो जिस पर आईना रखने से साथ वाला चित्र आईने में दिखाई दे। पहले बक्से में देखो कि रेखा कैसे खींची गई है, जिससे कि इसे आईने में देखने पर साथ वाला चित्र दिखाई देता है। यहाँ कुछ आकृतियाँ क, ख, ग, घ और अंग दी गई हैं।
यहाँ कुछ आकृतियाँ दी गई हैं। इन आकृतियों के कुछ भागों को लाल रंग में रंगा गया है।
बच्चों को उत्साहित करें कि वे साथ वाले चित्र को देखकर Andaza लगाएँ कि सममिति रेखा सफ़ेद बक्से में कहाँ खींचें। पेज सतहत्तर। आधा Ghumav. एक था राजा। राजा बहुत परेशान था क्योंकि कोई चोर उसकी तिजोरी में से कीमती हीरे जवाहरात चुरा कर ले जाता था। राजा की तिजोरी देखने में ऐसी थी। यहाँ एक तिजोरी का चित्र है जिसके साथ कुछ व्यक्ति दिखाए गए हैं। तिजोरी का हैंडल आधा घुमाने से तिजोरी खुल जाती थी। हैंडल को फिर से आधा घुमाने पर तिजोरी बंद हो जाती थी। राजा बहुत बार तिजोरी को बंद समझकर खुला छोड़ देता था। क्या तुम Andaza लगा सकते हो ऐसा क्यों हुआ? खुली और बंद तिजोरी का चित्र, राजा का चित्र।
पेज अठहत्तर। एक दिन राजा की होशियार बेटी ने उसे एक तरकीब सुझाई जो उसे बहुत पसंद आई। अब राजा कभी भी तिजोरी खुली नहीं छोड़ता था। क्या तुम Andaza लगा सकते हो कि वह तरकीब क्या थी? राजा की लड़की ने राजा को तिजोरी के हैंडल के एक पीले हत्थे पर निशान लगाने को कहा। राजा के पास अलग-अलग हैंडलों वाली कई तिजोरियाँ थीं। जाँच करो कि किस हैंडल को आधा घुमाने से राजा उसी तरह की गलती कर सकता है। यहाँ चार तरह की तिजोरियाँ राजा और उसकी बेटी दिखाए गए हैं। इनमें से हर एक समस्या को हल करने के लिए तुम क्या करोगे? आधे Ghumav के बाद वैसे का वैसा? Andaza लगाओ कि नीचे दी गई आकृतियों में से कौन सी आकृतियाँ आधा घुमाने के बाद भी पहले जैसी ही दिखाई देंगी। यहाँ कुछ आकृतियाँ दिखाई गई हैं और एक बच्ची का चित्र है। पहले ये चित्र सीधा है, फिर उल्टा है।
इनमें पहली आकृति एक Varg है जो कि लाल रंग की है, दूसरी आकृति एक आयत है, ये हल्के हरे रंग का है, एक वृत्त है जो कि नीले रंग का है और एक और आयत है जो कि नारंगी रंग का है, एक त्रिभुज है जो कि गहरे नीले रंग का है, एक षटभुज जो कि बैंगनी रंग का है और एक पंचभुज जो कि हरे रंग का है।
पेज उनासी। क्या यह बता पाना तुम्हारे लिए मुश्किल है? यदि हाँ, तो अपने अंदाज की जाँच करने का एक तरीका है। तुम इसे इस तरह कर सकते हो। कोई भी एक आकृति लो, एक Kaagaz पर ट्रेस करो। अब पहली आकृति को बनाई गई आकृति के ऊपर रखो और आधा घुमाओ। क्या घुमाने के बाद भी पहली आकृति दूसरी आकृति को पूरी तरह ढक रही है? यहाँ कुछ बच्चियाँ कुछ आकृतियों के साथ दिखाई गई हैं। अभ्यास का समय। एक, अंग्रेजी वर्णमाला में ऐसे कौन से अक्षर हैं जो आधा घुमाए जाने पर वैसे ही पढ़े जाएँगे? दो, नीचे लिखे अंग्रेजी शब्दों में से कौन से शब्द आधा घुमाए जाने पर वैसे ही पढ़े जाएँगे? जूम, माओ, स्विम्स, सिस, नून। तीन, शून्य से नौ तक के अंकों को आधा घुमाओ। इनमें से कौन से अंक पहले जैसे ही दिखाई देते हैं? चार, दो, तीन और चार अंक वाली उन सभी संख्याओं के बारे में सोचो जो आधा घुमाने पर वैसी ही लगें। उदाहरण, दो अंकों की Sankhya ग्यारह, खाली जगह खाली जगह। तीन अंकों की Sankhya एक सौ एक, एक सौ ग्यारह, खाली जगह खाली जगह खाली जगह। चार अंकों की Sankhya एक हजार एक, एक हजार एक सौ ग्यारह, खाली जगह खाली जगह खाली जगह खाली जगह खाली जगह।
पेज अस्सी। पाँच।
इन आकृतियों के बारे में Andaza लगाओ कि कौन सी आकृतियाँ आधा घुमाने के बाद भी पहले जैसी ही लगेंगी।
यहाँ दो बच्चियाँ और कुछ आकृतियाँ दिखाई गई हैं। गतिविधि समय। क्या तुमने कभी पवन चक्की देखी है? इसे किस लिए उपयोग करते हैं? चलो पवन चक्की जैसा एक खिलौना बनाएँ। एक, Kaagaz का एक Tukda लो। दो, इसे चित्र की तरह मोड़ो। तीन, Kaagaz के नीले भाग को काटो। तुम्हारा Kaagaz का Tukda एक Varg की तरह दिखाई देगा। पेज इक्यासी। चार, इसे लाल लाइनों पर मोड़ो और फिर मोड़ को खोलो। चित्र के अनुसार एक गोला बनाओ। पाँच, लाल लाइनों पर Kaagaz को काटो जब तक कि तुम गोले तक न पहुँच जाओ। Kaagaz कुछ ऐसा दिखेगा। छह, एक पिन लेकर Kaagaz के चारों कोनों पर चित्र के अनुसार छेद करो। सात, अब Kaagaz के कोनों को इस तरह से मोड़ो कि सारे छेद एक दूसरे पर हों। आठ, पिन को सभी छेदों में डालकर डंडी पर लगा दो। आपकी पवन चक्की तैयार है। इसको लेकर दौड़ो और ध्यान दो कि यह कितनी तेज घूमती है। क्या तुम्हारी पवन चक्की एक बटा चार घुमाने पर पहले जैसी दिखती है? क्या यह आधा घुमाने पर भी पहले जैसी दिखती है? चर्चा करो। एक चौथाई Ghumav. क्या यह पंखा एक बटा चार घुमाने पर भी वैसा ही दिखेगा? घुमाने से पहले, एक बटा चार Ghumav के बाद। यहाँ एक बच्ची की आकृति और एक पंखे की आकृति दी गई है, जिसको अलग-अलग तरह से दिखाया गया है। पेज बयासी। क्या यह पंखा भी एक बटा चार Ghumav के बाद पहले जैसा दिखेगा? पीले Varg में चित्र बनाओ। घुमाने से पहले, एक बटा चार Ghumav के बाद। अभ्यास का समय क। नीचे दी गई आकृतियों में से एक बटा चार घुमाए जाने पर कौन-कौन सी आकृतियाँ पहले जैसी दिखाई देंगी? सही का Nishan लगाओ। आधा घुमाए जाने पर जो आकृति पहले जैसी दिखाई नहीं देगी उस पर गलत का Nishan लगाओ। यहाँ कुछ चित्र हैं जिनमें कुछ आकृतियाँ दिखाई गई हैं।
आकृति एक, ये एक दरवाजे का चित्र है। इस दरवाजे पर त्रिभुज बने हैं। यहाँ एक लड़की खड़ी है। आकृति दो एक घर का चित्र है। इस चित्र में विभिन्न आकृतियाँ दिखाई गई हैं, जैसे त्रिभुज, आयत और Varg.
पेज तिरासी।
यहाँ एक बस का चित्र है। इसमें तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ संख्याओं के माध्यम से अलग-अलग आकृतियाँ बताई गई हैं। तीसरी आकृति दो वृत्त हैं, चौथी आकृति चार Varg हैं, पांचवीं आकृति भी एक Varg है जिसमें पीला और हरा रंग इस्तेमाल किया गया है। छठी आकृति चार त्रिभुजों, एक चतुर्भुज और एक षटभुज की सहायता से बनी है। सातवीं आकृति एक आयत है। आठवीं आकृति पहिया है।
ख। आकृतियों में इस तरह से बदलाव लाने की कोशिश करें कि वे आधा घुमाए जाने पर भी पहले जैसी दिखें।
इसके बाद नीचे भी कुछ अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं। इन आकृतियों में वृत्त, त्रिभुज और आयत दिए गए हैं।
पेज चौरासी। ग। एक बटा चार और आधा घुमाने पर नीचे दी गई आकृतियाँ कैसी दिखाई देंगी? चित्र बनाओ।
यहाँ एक तालिका दी गई है। इस तालिका में आकृति क एक त्रिभुज है, आकृति ख एक चतुर्भुज है, आकृति ग एक आयत है और आकृति घ एक षटभुज है। इसके अलावा कुछ और आकृतियाँ दी गई हैं जो कि त्रिभुजों की सहायता से बनी हैं। एक आकृति एक आयत है। यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें लिखा है,
एक बटा चार घुमाने पर, आधा घुमाने पर। ऊपर दी गई कौन सी आकृतियाँ ऐसी हैं जो एक बटा चार घुमाने पर पहले जैसी नहीं दिखती? कौन सी आकृतियाँ आधा घुमाने पर पहले जैसी नहीं दिखती? कौन सा पंखा एक बटा तीन Ghumav के बाद पहले जैसा दिखाई देगा? क, ख। इस आकृति को एक बटा तीन Ghumav देकर बनाओ। यहाँ एक आकृति त्रिभुजाकार दी गई है और चतुर्भुजाकार आकृति में इसको दोबारा दिखाना है। एक बटा तीन Ghumav के बाद आकृति। पेज पिचासी। एक बटा छह Ghumav. ध्यान दो, यह आकृति एक बटा छह घुमाने पर पहले जैसी लगती है। अभ्यास का समय। एक, नीचे दी गई आकृतियों पर ध्यान दो। एक बटा तीन और एक बटा छह घुमा दिए जाने पर वे कैसी दिखेंगी? चित्र बनाओ। यहाँ कुछ आकृतियाँ दी गई हैं जिनके साथ कुछ खाली जगहें दी गई हैं।
यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें लिखा है,
एक बटा तीन Ghumav पर, एक बटा छह Ghumav पर। बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वे चित्रों को देखें और पता लगाएँ कि उनमें किस तरह की सममिति है। ज़रूरत पड़े तो छह रेखाएँ खींचकर एक बटा छह Ghumav का पता लगा सकते हैं। घुमाकर यह भी पता लगाया जा सकता है कि जो आकृति एक बटा छह Ghumav पर पहले जैसी दिखती है, वह एक बटा तीन Ghumav, अर्थात दो बार एक बटा छह Ghumav पर भी पहले जैसी दिखेगी। पेज छियासी।
दो, नीचे दी गई आकृतियों पर ध्यान दो। क, पता लगाओ कि कौन सी आकृतियाँ एक बटा तीन घुमाने पर पहले जैसी ही दिखेंगी। सही का निशान लगाओ। ख, कौन सी आकृतियाँ ऐसी हैं जो एक बटा तीन घुमाने पर पहले जैसी नहीं दिखेंगी? गलत का निशान लगाओ। यहाँ कुछ आकृतियाँ दी गई हैं। ग, कोशिश करो और नीचे दी गई आकृतियों को इस प्रकार बदलो कि एक बटा तीन घुमाने पर वे पहले जैसी लगें। तीन, कुछ ऐसी आकृतियाँ बनाओ जो एक बटा तीन घुमाने पर पहले जैसी ही लगें। चार, कुछ ऐसी आकृतियाँ बनाओ जो एक बटा छह घुमाने पर पहले जैसी ही लगें। इसी के साथ चौदह अध्यायों की इस पुस्तक का पांचवां अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी।
तकनीकी नियंत्रण बैटलंग लिंगदोह, तकनीकी सहायक विकास संघवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा।
निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.